नमस्कार दोस्तों मैं विकास आप सभी को अपने यूटूब चैनल पर स्वागत करते हैं दोस्तों बिहार SAC ने केवल CGL 3 के लिए अपना कैलेंडर जारी कर दिया है CGL 3 के लिए अपना कैलेंडर जारी कर दिया है और उस कैलेंडर के नुसार आपका एक्जाम जो है नौवंबर में होगा यानि कि 25 से 27 और 27 नौवंबर 2022 को एक्जाम होगा जो प्रथम पीटी के एक्जाम होना है उसके बाद जो है इसका जो रिजल्ट आएगा वह आपको 20 से 30 जनवरी के बीच यानि कि 20 से 30 जनवरी 2023 के बीच आना है उसके बाद फरवरी में जो है आप आवेदन कर सकते हैं मेंस के लिए जिनका सेलेक्शन होगा मेंस के लिए आवेदन कर सकते हैं उसके बाद मार्च में जो है आपका मुखे परिक्षा होगा मार्च 2023 में उसके बाद जो है अपरेल में आपका जो है इसका जो है अच्छा लिखा हुआ है लिखने वालों को मतलब क्या कहा जाता है कि जबरदस्त तरीके से लिखा हुआ है इसमें कोई डाउट नहीं है देखिए CGL 1 CGL 1 जो हुआ था CGL 1 यानि कि अल्मुस्ट सारे 3 साल लगा हुआ था CGL 2 में लगभग लगभग 4 साल लगा अब CGL 3 है तो उम्मीद कर सकते हैं कि इसमें भी कम से कम एकलिस्ट 3 साल तो जाना ही लेकिन आधी कैलेंडर निकाला गया है तो हम लोग अभी कैलेंडर के अनुसार ही चलेंगे यग इसका कोई भी जो बिहार हुआं सेसी का जो बात होता है अवास्यार अथ अपसे सथे लेकिन फिरवी हम लोग करेंडर करने हैंया यह व्सकार प्हुक्रत हैं तो इस 26 26 और 27 जो नौंबर है उसको ऊस को धयान में रखते हुए पहले एक वारा हो रहा था अध्यर है लिक्न हर अक्टूबर में लेने के लिए तो आक्टूबर कर घा Beim उस टाइम में हुआ नहीं अब जो है नवंबर का डेट दिया गया नवंबर वैसे पिछला इंटर लेवल का हुआ था जाम उसमें भी बहु सारा डेट जो है एक्स्टेंड किया गया डेट चेंज किया गया तो खैर अभी फिलहाल जो है इसी डेट को बात आती है कि इसमें कलेंडर जारी हो गया है तो अभी इसमें एकजाम में GB רोग दिए है जोट डाल eBut the prime पहले तो पहले तो पहले पी एकजाम के लिए आपको जबरदस्त जोड मेंना होगा क्योंकि इसमें 9 लाक के रिजल्ट में आना है इतना आपको आना है तो इसलिए 12000 के प्रॉक्स रिजल्ट आना है तो वह हो बहुत है के अलग अलग काटेग्री में दो इस कारण से आपको जितना भी आप पढ़ रहे हैं हैं वह शबापके लियक काई यह कम ही हैं जितना ज्दस ज्यादा होगी अर्पेस अowment एकना हो और कि ये कीजिया दोस्तों कि अगर आप पर्रहे हो तो अ यह बहुत ही फायदमंद करेगा पाइदा करेगा इनसी यार्टी का जो बूक है उसको जरूर पर है आप लोग क्योंकि वह ज्यादा आपको बेनिफिट देने वाला है तो दोस्तों बहुत ही आपके लिए जो है बहुत ही अच्छा न्यूज है कि आपको एक नोटिस जारी करके बताया गया है कि बिहार एससी सीजियल ठीरी के एक्जाम इस इस महीने को होगा वैसे बिहार एससी के कोई भी ऐसा बार जिस पर हम लोग भरुसा करें वह भरुसेमंद है नहीं लेकिन फिर भी अगर डेट दे दिया है तो उस डेट को ही मान करके हम लोग तयारी करेंगे हाँ और मान करके चलेंगे कि मेरा एक्जाम उसी डेट में होगा और लगे रहें बढ़िया से करते रहें कि दानी सली सब्सेयल फूर्ठ i dont खरता गांध की दe मलगा टो आपनों इक अपक्राइब करने के लए दोस्तों और कोई सब्सक्क्राइब करने में कमेंट करने में घर कर लुब का टाइम लगता है सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जो भी नीचे आपका सवाल होगा वो नीचे कॉमेंट सेक्षन में डाल दीजिएगा उस पर वीडियो बनाया जाएगा ठीक है दोस्तों धन्यवाद